जोहार, मैं बोल रहा हूं राजेश कुमार। अभी आज जो चर्चा हम लोग करेंगे वो होगा व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन। जरा इस सत्याग्रह के मूल कड़ी को आप लोग समझें। सबसे बड़ी बात तो ये थी जो मैंने पिछले वीडियो में आपको बतलाया कि 1940 में 1940 में 8 अगस्त 1940 को, ध्यान रखिएगा, 8 अगस्त 1940 को लॉर्ड लिनलिथगो, 8 अगस्त 1940 को लॉर्ड लिनलिथगो भारतीयों को एक झुंझुना थमाया था, जो इतिहास के पन्नों में अगस्त प्रस्ताव के नाम से जाना जाता था। यारा, ये अगस्त प्रस्ताव की कड़ी को लेकर के जब उसने कहा कि युद्ध समाप्ति के बाद एक काउंसिल का गठन किया जाएगा, अल्पसंख्यकों से विचार विमर्श किया जाएगा, मतलब नीयत में खोट था, ये आईने की तरह दिख रहा है। भारतीयों को किसी भी कीमत पर ऐसा कोई प्रपोजल नहीं चाहिए था, सिवाय आजादी के कुछ भी कबूल नहीं था। अंग्रेजों ने द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों को यूं ही बलजबरन घसीटा था। विश्व जनमत के आगे उसने कहा था कि इस युद्ध में भारत भी शरीक है। भारतीयों ने एक प्रश्नवाचक चिन्ह लगाया था कि भैया युद्ध समाप्ति के बाद तुम क्या, माने युद्ध का उद्देश्य क्या है और युद्ध समाप्ति के बाद भारतीयों को आप क्या दोगे। ये दोनों सवाल इतना जटिलतर सवाल था जिसका जवाब दे पाना अंग्रेज के बलबूते के बाहर की बात थी। मैं पुनः दोहरा दूं, भारतीयों और विश्व जनमत के आगे जब ब्रिटिश हुकूमत ने इस तरह के बात को रखना आरंभ किया कि भारत भी शरीक है, जबकि प्रांतों की विधानसभाओं से सहमति तक नहीं ली गई थी, कांग्रेस के दिग्गज नेताओं से एक बार सहमति तक की जरूरत नहीं समझा था, मतलब तानाशाही का चरम रूप था यार। मैं चाहे जो करूं मेरी मर्जी का कंसेप्ट था। यही कारण था कि भारत, यही कारण था कि भारत और भारतीय तमाम की जनता ब्रिटिश हुकूमत से यूं भी खार खाए बैठी थी, लग ही नहीं रहा था कि अब क्या किया जाए। तो उन्हीं परिस्थितियों में जब अगस्त प्रस्ताव अंग्रेजों ने दिया तो लगा कि पूरे हिंदुस्तान के जन जन को, कन कन को एक चीज बतला दिया जाए कि मैं अंग्रेजों के साथ नहीं हूं, मैं द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल नहीं हुआ हूं, ये ऑफिशियल फॉर्मेट में हूं। और इसका आगाज किया महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी ने एक फॉर्मेट दिया कि आप पहले जिला के जिलाधीश को, जिला के सुप्रीमो को, चाहे वो डीसी हो, डीएम हो, जिस नाम से जाना जाए, उसको आप सूचित कीजिए कि मैं फलाना जगह भाषण देने जा रहा हूं, और पूरी अपनी बात को रखिए, और रखने के बाद आप अपनी गिरफ्तारी दीजिए। That is व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन। इसको दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा जाता है। और इस चीज की शुरुआत सबसे पहले जो किए वो करेक्टर थे कौन, तो वो करेक्टर थे विनोबा भावे। महाराष्ट्र के पवनार से, महाराष्ट्र के पवनार से, महाराष्ट्र के पवनार से उन्होंने इसकी आगाज किया, शुरुआत किया। और दूसरे सत्याग्रही बने थे कौन, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। कुछ नहीं करना था यारा, डिस्ट्रिक्ट के सुप्रीमो को, मतलब ठेठ में डीसी उसी को सूचित कर देना था कि बाबू हम फलाना जगह आ रहे हैं, भाषण देंगे, हम ये बतलाएंगे कि द्वितीय विश्व युद्ध में हम अंग्रेजों के साथ नहीं है, हम ये बतलाएंगे भारत की आवाम की आम जनता को कि ब्रिटिश हुकूमत के कथनी और करनी में फर्क कितना है, कैसे विश्व जनमत के आगे ये साफ शब्दों में कह रहा है कि अंग्रेज भी भारत भी भाग लिया, जबकि सच्चाई यही है कि भारत भाग लिया ही नहीं है। कैसे बलजबरन तुमने ये घोषणा कर दिया कि भारतीयों की भी सहमति है। अपनी तमाम बातों और विचारधाराओं को आवाम की जनता के सामने रखने के बाद रखने के बाद हम अपनी सहर्ष गिरफ्तारी देंगे। तो हमने क्या कहा, कहा व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन यह 17 अक्टूबर 1940 को आरंभ हुआ है। ध्यान रखोगे 17 अक्टूबर 1940 को व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत है। दूसरा चीज बोले कि ये इस, इस विचारधारा के जनक कौन है, तो महात्मा गांधी है। पहले सत्याग्रही पहला कौन बने, तो विनोबा भावे बने। कहां से बने, तो महाराष्ट्र के पवनार से बने। दूसरे कौन बने, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू बने। तीसरे कौन बने, तो तीसरे थे ब्रह्मदत्त। इसको क्या कहा जाता है, दिल्ली चलो आंदोलन। आप इसको आप देख लीजिए, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव जो लिखना हो फटाफट लिख सकते हैं। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन 17 अक्टूबर 1940 को गांधी द्वारा आरंभ किया गया। पहले सत्याग्रही विनोबा भावे बने, पवनार महाराष्ट्र से चला। दूसरे सत्याग्रही पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। इसे दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा जाता है। सत्याग्रह का मुख्य उद्देश्य था भारत की जनता द्वितीय विश्व युद्ध में सरकार के साथ नहीं है। अब आपको इसको मेन ओरिएंटेड लिखना हो तो आपकी शुरुआत जो होगी वो फिर 1935 से होगा कि 1935 के भारत सरकार अधिनियम के तहत भारतीयों के हाथों में पहली बार प्रांतों की सत्ता दिए जाने की बात, बात कही गई। और 1937 में इसी के आधार पर चुनाव हुआ, भारतीयों के हाथों में पहली बार सत्ता आई क्योंकि प्रांतों से द्वैध शासन को समाप्त कर दिया गया। सैंतीस से उनचालीस तक सरकारें चलती रही, लेकिन विश्व स्तरीय घटना जो द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई है, जिसमें ब्रिटेन स्वयं यह कह रहा था कि अब कोई किसी को गुलाम नहीं बनाएगा, अर्थात मैं साम्राज्यवाद का विरोध करता हूं, तो भारतीयों के अंदर आशा की एक नई किरण उठी। भारतीयों को लगा कि निश्चित रूप से ब्रिटिश हुकूमत हमें आजादी प्रदान कर देगा, लेकिन ब्रिटिश हुकूमत ने जब विश्व जनमत के सामने यह कहा कि भारतीय शासन करने में सक्षम नहीं है और मैं शासन कर दे रहा हूं, तो भारतीयों के मानो होश उड़ गए, पांव के नीचे से जमीन सरक गया। और उन्हीं परिस्थितियों में भारतीयों को एक बार फिर बहलाने और फुसलाने के उद्देश्य से 8 अगस्त 1940 को लॉर्ड लिनलिथगो के समय में एक प्रपोजल दिया, जो इतिहास के पन्नों में अगस्त प्रस्ताव के नाम से जाना जाता है। और उस अगस्त प्रस्ताव को भारतीयों ने जब मानने से इनकार कर दिया, तब लगा कि इन परिस्थितियों में क्या किया जाए। तो इन परिस्थितियों में, इन परिस्थितियों में, इन परिस्थितियों में गांधी ने एक रणनीति बनाई जो व्यक्तिगत सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है, और इसकी शुरुआत होती है 17 अक्टूबर उन्नीस 1940 को, और इसकी शुरुआत विनोबा भावे महाराष्ट्र के पवनार से करते हैं और अंततः दूसरे सत्याग्रही पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं, जिसका मूल पर्पस था कि जिले के प्रमुख को इस बात की सूचना दे देनी है कि फलाना जगह में भाषण दे, देने जा रहा हूं, जिसका मूल टॉपिक यह है कि आवाम की जनता आवाम की जनता अंग्रेजों के साथ नहीं है, आवाम की जनता द्वितीय विश्व युद्ध में उसके साथ नहीं है, आवाम की जनता ब्रिटिश हुकूमत के किसी भी स्टेटमेंट के साथ नहीं है, आवाम की जनता ब्रिटिश हुकूमत के प्रति जबरदस्त आक्रोश उबल रहा है, असंतोष का भाव है और इन्हीं तमाम विचारधाराओं को जनता के बीच संप्रेषित करने के उपरांत खुशी खुशी अपनी गिरफ्तारी देनी है। पहले सत्याग्रही विनोबा भावे बने, दूसरे पंडित जवाहरलाल नेहरू बने, तीसरे ब्रह्मदत्त बने और इस प्रकार व्यक्तिगत सत्याग्रह चल निकला। अब कहोगे कि इसका लाभ क्या हुआ? तो यार हर आंदोलन पारा चेंज कर, करोगे यहाँ, और होगा कि हर आंदोलन के मुख्य लक्ष्य को मद्देनजर रखते हुए मूल्यांकन नहीं किया जा सकता। जैसे 1920 में गांधी ने कहा था कि आजादी हम दिला देंगे, मिली नहीं, लेकिन यह भी तो सच है कि उस आंदोलन ने भारत में भारत में कांग्रेस को जनप्रिय बनाया, भारत में ब्रिटिश हुकूमत के चरित्र को उजागर किया, भारत में भारतीयों को पहली बार पहली बार एक ऐसी व्यवस्था को के आगे के आगे निकलने का मौका मिला जो एक छवि बना के रखा था कि मैं तो अपराजित हूं, मेरे विरुद्ध कोई जा नहीं सकता। तो उसी तरह से यहाँ पर आपका मूल थीम यही है कि ब्रिटिश हुकूमत के प्रति लोगों का नजरिया बदला और नजरिया बदला तो आगे चल के नजारे भी बदले, और बदले हुए नजारे का परिणाम था कि उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत एक बार आजादी की ओर उन्मुख हुआ और अंततः 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत ने आजादी पा लिया। वीडियो को निश्चित रूप से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपकी जो भी विचारधारा हो उसको आप लिखें, हम आत्ममंथन करेंगे। जहां जिस तरह की कमी नजर आए आप बोलिए, समझेंगे, कोशिश करते हैं। जय हिंद, जय भारत।